नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। अभी की सबसे बड़ी खबर अखिलेश यादव को लेकर आ रही है। दरअसल अखिलेश यादव ने बुलडोजर बाबा की कार्रवाई पर अब कई सारे सवाल खड़े किए हैं और यहां पर यूपी में बीजेपी सरकार को घेरा है। यहां पर अखिलेश यादव ने बुलडोजर कार्रवाई को असंवैधानिक तरीके से कार्रवाई बताया है और यहां पर योगी सरकार पर कई सारे सवाल भी खड़े किए हैं। यहां पर अखिलेश यादव कहते हुए नजर आए हैं कि यहां पर सत्ता का दुरुपयोग कर रही है बीजेपी सरकार और बीजेपी जिस तरह से कार्रवाई कर रही है, संपत्तियों को ध्वस्त कर रही है, यह असंवैधानिक तरीके से हो रहा है। और अब अखिलेश यादव के इस बयान के बाद यूपी सरकार में खलबली मच चुकी है। दरअसल देखा जा रहा है कि जिस तरह से यूपी में बाबा का बुलडोजर चल रहा है, इससे सबसे ज्यादा नुकसान सपा के नेताओं का हुआ है। जी हां, हाल ही में खबर आ रही थी कि सपा के कई नेताओं के घरों के ऊपर और पेट्रोल पंप के ऊपर जो है बुलडोजर चले हैं और इसी चीज पर अखिलेश यादव ने अब अपनी चुप्पी तोड़ी है। यहां पर अखिलेश यादव ने यूपी के योगी सरकार पर कई सारे सवाल खड़े किए हैं। उनका कहना है कि यूपी की योगी सरकार जो है वो जनता के हित के लिए काम ना कर कर यहां पर अपनी पर्सनल दुश्मनी निकालने की कोशिश कर रही है और इस वजह से संपत्तियों को गैर तरीके से ध्वस्त करने की कोशिश की जा रही है। यहां पर जिस तरह से यूपी में बाबा का बुलडोजर चल रहा है, उनका कहना है कि ये बुलडोजर कानून के दायरे में रहकर नहीं चल रहा है और जिस तरह से जहांगीरपुरी में बुलडोजर चला है, कार्रवाई पर रोक लगी है, उसी तरह से अब यूपी में भी रोक लगनी चाहिए बाबा बुलडोजर की कार्रवाई पर। देखा जा रहा है कि अखिलेश यादव अब उन्होंने अपनी मंशा साफ कर दी है कि इस कार्रवाई को लेकर अब वो चुप नहीं बैठेंगे। जिस तरह से सपा के नेताओं पर बुलडोजर चल रहा है, उसे देखकर अब लग रहा है कि अखिलेश यादव अब जाग उठे हैं और जिस तरह से ये संपत्तियों को ध्वस्त करने का काम चल रहा है, अब अखिलेश यादव ने मांग उठाई है कि इस बुलडोजर कार्रवाई को रोकना चाहिए क्योंकि ये कार्रवाई जो है कानून के दायरे में रहकर नहीं हो रही है। और अब देखना दिलचस्प होगा कि अखिलेश यादव के इस बयान पर योगी सरकार क्या पलटवार करती है। आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।